Dear Aspirants, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर। आज के इस बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में हम लोग दो बिंदु पे बात करेंगे, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट पे बात करेंगे कि जो rrbpharmacist की 2024 की वैकेंसी आने वाली है 17 अगस्त से, उसमें क्या सेफ स्कोर हम लोग करें, कितना नंबर ऑफ क्वेश्चंस हम अटेम्प्ट लें, ये बातें हम जो बात करेंगे किस बिहाफ पर, जो rrb के प्रीवियस आंकड़े हैं। आज ऐसे ऐसे आंकड़े मैं आपको दिखाने वाला हूं, पूरे यूट्यूब पे चैलेंज के साथ कह रहा हूं, कहीं नहीं मिलने वाले हैं। बहुत ही शॉकिंग फैक्ट है, अगर हम आंकड़ों में देखेंगे तो बहुत कुछ हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। एक तो ये हम क्लियर करेंगे। दूसरी बात, जोन सिलेक्शन को लेके ये मेरी दूसरी वीडियो है। मैं क्यों इस, इस मुद्दे पे बना रहा हूं, क्योंकि जोन सिलेक्शन आपका परिणाम, आपका दशा दिशा, आपकी जिंदगी डिसाइड करने वाला है। अगर गलती से आपने जोन गलत चूज कर लिया, लिस्ट से बाहर हो सकते हो, सही चूज कर लिया, लिस्ट के अंदर हो सकते हो। मेरे मित्र दोस्त कई लोग इससे धोखा खा चुके हैं, इसलिए मैं बार-बार आपको जो है अवेयर कर रहा हूं कि आपके साथ ऐसा ना हो, क्योंकि ये वैकेंसीज अब तो थोड़ी रेगुलर होने वाली हैं, क्योंकि ये पाँच पाँच सात बाद वैकेंसी आ रही थी, अभी तक ट्रेंड था ये, तो ये गलती नहीं करना। तो दो मुद्दों पे इंपॉर्टेंट बात करेंगे कि सही तरीके से rrbzone को कैसे सेलेक्ट करें, क्योंकि ये सिलेक्शन आपके सिलेक्शन को, फाइनली सिलेक्शन को जो है अश्योर करेगा। जोन सिलेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा उस पर क्लैरिटी डेटा के साथ बात करूंगा। अभी शॉकिंग फैक्ट्स आपके सामने आने वाले जो कहीं नहीं आप, आपको मिले होंगे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, क्योंकि ये आपका सिलेक्शन इंपॉर्टेंट कराने वाला है, तो इसलिए जो है सिलेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बात करना है। चलिए, आप सभी को पता है, थोड़ा सा बता देता हूं कि CEN चार बटे दो हज़ार चौबीस ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है, जो कि raileway ने इसको जारी कर दिया, ऑफिशियल ये आ चुका है। 17 अगस्त से इसके फॉर्म भरे जाने हैं, ठीक। चलिए, ये कुछ इस तरीके से इन्होंने वैकेंसी जोन वाइज रिलीज की हुई थी, ठीक है। इस तरीके से आपको फॉर्मेट पूरा देखने को मिलेगा। जो पिछली वीडियो मैंने बनाई थी उसमें किसी भी rrbzone को कैसे चूज करते हैं, किन पैरामीटर्स पे चूज करते हैं, तो उसमें एक नंबर ऑफ पोस्ट थी, कैटेगरी वाइज कितनी सीट अवेलेबिलिटी है, cutoff क्या है। cutoff बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि ये cutoff ही डिसाइड करती है कि कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, कितना सेफ स्कोर है। क्योंकि अगर आप सही से अंदाजा नहीं लगा गए, उल्टा पुल्टा अटेम्प्ट करके लिस्ट से बाहर हो जाएंगे आप। बहुत इंपॉर्टेंट है। चांसेस ऑफ सिलेक्शन क्या है, ये जोन और ये ट्रांसफर पॉलिसी, इन सब मुद्दों पे ज्यादातर मैंने बात कर लिया है। अभी मैं जो बात करने वाला हूं थोड़ा सा यूनिक आपसे बात करने वाला हूं। ये डेटा मैंने आपके साथ साझा किया हुआ था पूरा जोन वाइज कि किस जोन में कितनी वैकेंसी आई हुई है, तो आपको थोड़ा सा आइडिया, एक होलिस्टिक पिक्चर आपको आइडिया लग जाए, ठीक है। फिर ये डेटा मैंने आपके साथ शेयर किया था, ये डेटा ऑलरेडी मैं शेयर कर चुका हूं। कौन से rrb में सबसे ज्यादा मैक्सिमम वैकेंसी है, तो ये ऑब्जर्व हुई, कौन से में सबसे कम है। यहां मैंने आपको एक रिकमेंड किया था सिलीगुड़ी को, ठीक है।
कि आप इसके लिए ट्राई कर सकते हैं, जो मेरा अंदाजा, जो मेरा गेस, जो मेरा एक्सपीरियंस कहता है। लेकिन सभी लोग क्या इसके लिए फिट होंगे? नहीं, सभी कैटेगरी के लोग नहीं फिट होंगे, लेकिन कुछ सेलेक्टेड लोग जो है बिल्कुल इस पर रिस्क ले सकते हैं। लेकिन अब जो है इस पर कॉम्पिटिशन बढ़ने वाला, क्योंकि मैंने इसका जिक्र कर दिया है, ये, ये सारी चीजें। फिर हमने कंक्लूजन ड्रॉ किया था कि कैटेगरी वाइज कहां पर मैक्सिमम cutoff गया था। जब cutoff सबको पता लगे नहीं वहां cutoff बहुत ज्यादा जा रहा है, तो आप क्यों भाग के जाओगे वहां पर? आपको जोन सिलेक्शन में छोटे छोटे फैक्ट, छोटे छोटे डेटा जो है ना बड़ा इंपॉर्टेंट है। डेढ़ दो घंटा लगा के मैंने डेटा निकाला था। अब आज जो ये शॉकिंग डेटा मैं कर रहा हूं, ये कहीं नहीं आपको मिलने वाले, ये चौंकाने वाले आंकड़े। इसमें बहुत कुछ आपको दूध का दूध पानी का पानी होने वाला क्लियर, कहीं नहीं यूट्यूब पे आपको मिलने वाला है। अभी देखते हैं, ये सब लाल नीला पीला जो है पिछले दो घंटे से मैं लगा हुआ इस वीडियो को समझाने के लिए, आपको ये जरूर क्लैरिटी दी जाए कि क्या है। देखिए इस वीडियो में क्या क्या आपको मिलने वाला है। 2019 में क्या सीटें थी, 2024 में क्या सीटें हैं, आपको क्लियर कट पिक्चर पता लग रही होगी कि ज्यादातर सीटें डिक्रीज हुई हैं, कहीं पर सीटें बढ़ी हुई हैं। ठीक है, एक और ट्रेंड पता लगेगा कि वेस्टर्न, साउदर्न रीजन, ये सब सारी जगह बढ़ी हुई है, नॉर्दर्न रीजन में सीटें आप देखेंगे कम। तो जब आप होलिस्टिक ये डेटा बनाएंगे ना, तब आपको कुछ डेटा से कंक्लूजन निकाल पाएंगे। खाली फैक्ट फैक्ट ले आना इंपॉर्टेंट नहीं है, उस डेटा से कंक्लूजन निकालना वो भी मैंने बताया हुआ है। ये शीट अभी आप देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका डिसीजन लेने में बहुत मदद करने वाला है। ये कुछ कंक्लूजन ड्रॉ किए हैं जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है, ये सब सारी चीज हम लोग बात करेंगे। फिर कुछ कोर्सेज हमारे हैं उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे tutexo academy पर, वो सब लास्ट में हम लोग बात करेंगे। पहले जो है ये फैक्ट वगैरह सारी चीजें बात कर लेते हैं। चलिए पहले एक एक करके आते हैं, जरा समय दीजिए, नहीं समय देंगे क्योंकि जिंदगी का मामला है, अपने करियर का मामला है, हमें समय देना चाहिए। फॉर्म सत्रह से भरा जाना है, आपके पास अभी समय है, समझ लीजिए। मैं बार बार इसलिए जोन पे वीडियो बना रहा हूं क्योंकि आप गलती ना करें, अगर गलती करेंगे तो फिर जिंदगी के एकदम बिल्कुल तहस नहस होना तय है। अहमदाबाद में आप देखिए, ये पहले फैक्ट तो आप देखिए, ये rrbzone, ये जितने जोन हैं ये सब पिछली बार भी इन जोन में वैकेंसी आई थी, इस बार भी जोन में वैकेंसी आई थी। पहला फैक्ट क्या पता लगा कि सर rrb जो है भुवनेश्वर में इस बार नील बटे सन्नाटा है मामला, इस बार नहीं है। जब डेटा अप्रोच करोगे तभी तो पता लगेगा। चलो यहां पता लग गया आपको, सर ये कौन सी नई बात बता रही, तो दुनिया को पता है, ठीक है भाई साहब नहीं बता रहे हैं। सीटें कितनी थी, क्योंकि ये सीटें मायने रखती हैं, cutoff को डिसाइड आगे पीछे करती हैं सीटें, ठीक है। बच्चों का जो अप्रोच होता है उस जोन को सेलेक्ट करने का, वो सीट पर भी निर्भर करता है, तो सीट से भी आपको आइडिया लगेगा। अब जब 2024 वाले में सीट आप देखेंगे, यहां पर मैंने जो नॉर्मल रेगुलर सीट है उसके अलावा एक्स सर्विस मैंने दोनों को इंक्लूड करके यहां पर किया हुआ है। तो आप देखेंगे अगर आप ट्रेंड ढंग से अगर देखें यहां पर, तो western India, southern India, eastern India, Kolkata वाला रीजन, चेन्नई वाला रीजन और इधर पे आप मुंबई वाला रीजन देखेंगे, सीटें यहां पर आपको बढ़ी हुई दिखाई देंगी, लेकिन नॉर्दर्न इंडिया में आपको जो है सीटें कम दिखाई देंगी।
इससे क्या समझ में आया कि नॉर्दर्न इंडिया में सीटें कम हैं, ठीक है, और जगह सीटें हैं, तो हम आर, भले से हम नॉर्थ इंडिया के, लेकिन हम अदर आरआरबीज के लिए ट्राई कर सकते हैं। इंडिया तो एक ही है, नॉर्थ साउथ वेस्ट क्या होता है, हम सभी तो एक ही हैं, लेकिन रीजन हम उस रीजन में अप्रोच कर सकते हैं। एक यहाँ से एक आइडिया आपको लग गया होगा कि ठीक है नॉर्दर्न रीजन में कम है तो थोड़ा सा हम लोग जो है, अ, अदर जोन में अप्रोच कर सकते हैं। एक तो ये फैक्ट आपको समझ में आ रहा होगा। फिर आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने कट ऑफ रेंज एक डिसाइड की हुई है कि कहाँ से कहाँ, कैसे ये रेंज डिसाइड की कि मिनिमम क्या था मैक्सिमम क्या था। तो ये देखिए रेड कलर वाला, रेड कलर आप देखिए चंडीगढ़ में 68, 68 कहीं भी नहीं दिख रहा है। इसका मतलब raileway में जो पिछली बार मैक्सिमम cutoff गया था वो 68 दिखाई दे रहा था, ठीक है। मिनिमम आप देखेंगे 31। और मजे की बात है, एक मिनट रुकिए जरा, अभी देखिए चौंकाने वाले आंकड़े, जाइए मत कहीं एकदम, अभी कंक्लूजन निष्कर्ष जरूर निकालना है। मजे की बात है कि मिनिमम भी चंडीगढ़ में ही है। ऐसा क्यों हुआ होगा, मैक्सिमम क्यों कट ऑफ गया होगा? चंडीगढ़ एक अच्छा शहर है, सुकून भरा शहर है, लोग मेट्रो सिटी है, जाना पसंद करते हैं। दूसरा इसका आप देखेंगे सीट, चंडीगढ़ की आप सीट देखिए, ये देखिए सीट कम थी और लोगों की डिमांड ज्यादा थी, इसलिए cutoff भाग गया। समझ गए? तो ये बहुत सारी चीजें cutoff पे डिसाइड करती हैं। सीटें कम थी, ज्यादातर लोग मेट्रो सिटीज में चाह रहे थे कि मैं भाई बेहतर जिंदगी हो, ये इसलिए जो है cutoff यहाँ पर। तो 68 समझ में आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। चलिए अभी और ध्यान से देखते हैं। ये जो व्हाइट व्हाइट डेटा है ना, ये उस कैटेगरी में, उस जोन में मैक्सिमम है, ठीक है। जैसे आप देखेंगे अनरिजर्व, यानी कि जिनको रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है, अनरिजर्व कैटेगरी में किस जोन में सबसे मैक्सिमम गया था, तो वो जोन था चंडीगढ़। किस जोन में सबसे कम गया था साहब? मालदा, ठीक है। एससी कैटेगरी में आप देखेंगे सबसे ज्यादा कहां पर गया था, 60 वाला आप देखिए यहां पर सिकंदराबाद में। सबसे कम कहां गया था, दो रीजन में, श्रीनगर और मालदा वाले में। देखिए मालदा यहां भी, मालदा यहां। क्या कंक्लूजन ड्रा कर सकते हैं कि मालदा एक सेफ जोन है, अगर वहां पर सीट ज्यादा है तो आप बिल्कुल रिस्क ले सकते हैं मालदा के लिए। यही तो पैटर्न समझ में आ रहा है। एसटी कैटेगरी के लिए आप देखिए 34 मिनिमम था, कहां पर है ये? प्रयागराज, इलाहाबाद या प्रयागराज। और आप देखेंगे इधर पे मैक्सिमम 49 गया हुआ है। दो दो फैक्ट ध्यान से सुनिए, फैक्ट ही इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस पे जो 2-3 घंटे की मेहनत की गई है इसको बड़ा इंपॉर्टेंट है। अनरिजर्व कैटेगरी में सबसे ज्यादा जो मार्क गया है cutoff वो 68 गया है, सबसे कम गया है 45। इसका मतलब रेंज क्या हुआ कि 45 से लेके 68। तो अब आपको कितने क्वेश्चन सॉल्व करने, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, कितना लिया जाए कि अनरिजर्व में रिस्की ना हो। तो क्या समझ में आ रहा है, 70 क्वेश्चन एटलीस्ट आपको 70 क्वेश्चन जो है 100% करेक्ट होने चाहिए। कितने में? आउट ऑफ 100। अभी आप 95 अटेम्प्ट करके भी 70 सही कर सकते हो, 80 भी अटेम्प्ट करके, डिपेंड करता है कि आपकी एक्यूरेसी। तो सेफ स्कोर आपको पता लग गया। तो देखो कट ऑफ रेंज 45 से लेकर 68 तक, यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी में किसी भी कैटेगरी में आप देखिए इतना ज्यादा नहीं है, अनरिजर्व कैटेगरी का cutoff सबसे ज्यादा है।
रिजर्वेशन नहीं है, फिर भी बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं। यहाँ पर ये चौंकाने वाले आंकड़े देखिए आप यहाँ पर। फिर यहाँ आप देखेंगे एससी कैटेगरी में 60 मैक्सिमम है और 37 सबसे लोवेस्ट है दो जोन में, ठीक है। 37 से लेके 60 स्कोर सेफ क्या हो सकता है, आप 65, 5 मार्क्स जो एक्स्ट्रा लेके चलिए तो सेफ स्कोर भी पता लग रहा है। तो आप जिस कैटेगरी में हो अब आपको आइडिया लग रहा है कि मुझे कितना स्कोर करना पड़ेगा, कितना 100% लाना पड़ेगा तब जाके मैं सेलेक्ट हो पाऊंगा। ऐसे ये डेटा नहीं निकाला, बहुत मेहनत लगी है। और कुछ नकलची बंदर, I mean जो यूट्यूबर हैं, जो कुछ टीचर हैं, वो क्या करेंगे, डेटा को कॉपी कर लेंगे। अरे भैया कुछ तो तुम भी दिमाग लगा लो, ठीक है, कॉपी पे से कुछ नहीं होता, ओरिजिनल ओरिजिनल ही होता है, ठीक है। एसटी में अब देखिए, एसटी में क्या है, मिनिमम 34 है और मैक्सिमम 52 है। कहां पर गया हुआ, चेन्नई में गया हुआ। तो एसटी वालों को आइडिया लगेगा नहीं, 34 से लेकर 52 तक कट ऑफ जा रहा है। So 60 could be a safe score, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी बढ़ चुकी है, इंटरनेट बढ़ चुका है, मेरे जैसे और बहुत सारे तमाम बहुत सारे अच्छे टीचर आ चुके हैं, इंटरनेट फैसिलिटी है, सो डेफिनेटली cutoff बढ़ने वाला है। गवर्नमेंट नौकरी को लेकर क्रेज भी है, तो ये जो cutoff आज दिख रहा है ये बढ़ने के आसार ज़्यादा हैं। घट जाए बात अलग है, पेपर टप टिपकल आ जाए, लोग पेपर ना देने जाए, ये बात अलग है, लेकिन बढ़ने के आसार ज़्यादा हैं। ओबीसी कैटेगरी में आप देखिए 47 मिनिमम है, मैक्सिमम आप देखिए 63, तो 47 से 63, तो ओबीसी के लिए भी 70 स्कोर आप देखिए यहां पर। फिर आप देखिए ईडब्ल्यूएस का, ईडब्ल्यूएस में मिनिमम 50 है और मैक्सिमम 58 है, तो यहां भी 60-65 के आसपास जो है सेफ स्कोर है, खास करके ईडब्ल्यूएस में। अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप ईडब्ल्यूएस जनरल में एक कैटेगरी है जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, जिनकी 10% जिनको आरक्षण मिलता है, अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं, गवर्नमेंट नौकरी नहीं है, पैसे वाली पार्टी नहीं है, आप ईडब्ल्यूएस बनवाइए अपना, क्योंकि नौकरी का चांस इधर पे ज्यादा है, ठीक है। ये चीज। Ex serviceman, ex serviceman में आप देखेंगे 33 मिनिमम है, 36 ये, तो एक सेफ स्कोर कितना हो सकता है, 45। अगर आप एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में हैं, 45-50 क्वेश्चन भी अगर आप सही कर देते हैं तो भी आप इजीली सेलेक्ट हो जाएंगे। देखिए कितना प्यारे फैक्ट हैं, ये डेटा आ रहे हैं, निकाला गया, इसमें मेहनत की गई है, ऐसे नहीं ये किया गया है। Person with benchmark disability 31 minimum है, 47 ये, तो 50 could be a safe score, ठीक है। ये जो आप देख रहे होंगे 51.20, देखिए cutoff 56.201, इस तरीके से cutoff है। ये एग्जैक्ट पूरा नंबर फुल नंबर नहीं होता ये, लेकिन मैंने क्या किया, एवरेज किया है, तो ये एवरेज नंबर है ताकि आपको एक क्लियर कट पिक्चर मिले, वरना दशमलव में आप उलझ जाएंगे। अब क्लियर कट पिक्चर क्या पता लग रही है कि, एक मिनट एक मिनट सॉरी, हाँ अब देखिए rrbzone 2019 में पहला कंक्लूजन क्या ड्रॉ किया हमने, 2019 में कितनी सीटें थी, 2024 में कितनी सीटें हैं। क्या कंक्लूजन ड्रॉ हुआ कि नॉर्दर्न वाले रीजन में सीटें कम हुई है, बाकी और जगह सीटें ज्यादातर बढ़ी हैं। एक कंक्लूजन ड्रॉ किया हमने। चंडीगढ़ एक ऐसा rrbzone था जहां पर सबसे मैक्सिमम cutoff भी थी, सबसे मिनिमम cutoff भी थी, आप देखेंगे, ठीक है। क्यों मैक्सिमम गया ये भी रीजन आपको मैंने बता दिया। तो चंडीगढ़ पे फाइट काफी थी, सीटें कम थी, मेट्रो सिटीज था, काफी ज्यादा सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। फिर चौंकाने वाले आंकड़े कि अनरिजर्व कैटेगरी वाइज में कितना मिनिमम जा रहा है, किस जोन में, किस जोन में मिनिमम है, किस जोन में मैक्सिमम है, यह भी पता लग गया आपको। तो उससे यह डिसाइड हुआ कि रेंज क्या है, रेंज से यह डिसाइड हुआ कि आपका सेफ स्कोर कितना है, कितना आपको अटेम्प्ट लेना है। ये बात क्लियर हो गई। ये भी देखिए एक ही वीडियो में बहुत कुछ है, नंबर ऑफ वीडियो बना के व्यूज लेने का मतलब नहीं है, मैं आपको क्लैरिटी दे रहा हूं आपको। एससी वाले ध्यान दें अपना मिनिमम cutoff क्या है, मैक्सिमम cutoff क्या है किस जोन में, वो अभी देख लें आप, अभी लास्ट में मैं फिर समराइज करूंगा। अरे यार ये क्या हो रहा है, हाँ एसटी, एसटी का देखिए 34 टू 52, तो 60 आपके लिए एक सेफ स्कोर है। ओ डब्ल्यू, ओबीसी ठीक है 47 टू 63 है। ईडब्ल्यूएस ये इस तरीके से, तो आप अलग-अलग कैटेगरी का आपका तो एक सेफ स्कोर भी डिसाइड हुआ। अब अगर ओवरऑल आप देखें एवरेज सेफ स्कोर, इन सब का अगर एवरेज सेफ स्कोर देखा जाए तो आप किसी भी कैटेगरी में हैं, आप मान के चलिए कि आपको 70% जो है लाना पड़ेगा, तब जाके वो, वो बॉर्डर वाली स्थिति ना होगा नहीं होगा, वो सबसे बेकार स्थिति होती है। तो कुल मिला जुला के निष्कर्ष ये निकल रहा है कि निगेटिव मार्किंग के एग्जामिनेशन खास करके railewaypharmacist में अगर आप 100 में से 70 क्वेश्चन सही सही कर देते हो, आप किसी भी कैटेगरी में हो, आप रेंज में आ जाओगे, आपका सिलेक्शन जो है बिल्कुल इंश्योर्ड है एकदम। वो बॉर्डर वाला मामला, वो घुट घुट के जीने वाला कोई मतलब नहीं है। इधर पे चौंकाने वाली बात क्लियर हो गई आपकी। एवरेज सेफ स्कोर क्या है, आप 70 से 75% 100% करेक्ट करिए, कट पिट के जो है इतना आए, आप किसी भी होंगे, आपको रिजर्वेशन कोई दुनियादारी की कोई चक्कर ही नहीं होगा। कट ऑफ रेंज भी डिसाइड हो गया, सेफ स्कोर कैटेगरी वाइज भी मैंने आपको बता दिया, maximum minimum cut off. I hope ये सारी चीजें क्लियर होंगी। चलिए नेक्स्ट लेवल पे पहुंचते हैं जरा, और चौंकाने वाले तथ्य देखते हैं। इन डेटा से सिलेक्शन आपका जोन वाइज भी आपको आइडिया लग रहा होगा, अच्छा इस जोन में मिनिमम जा रही है, मैक्सिमम जा रही है, फिर सीट से आप मैच करेंगे, फिर आपको आइडिया लगेगा अच्छा इसमें जाना चाहिए, ठीक है। चलिए अभी, अभी और थोड़ा डिसीजन लेने में मदद करते हैं। अनरिजर्व कैटेगरी में मैक्सिमम cutoff वाला जो rrb है चंडीगढ़, वो कहां से डेटा निकाला मैंने, यहां से निकाला भाई साहब। मिनिमम कहां है, मालदा। मालदा कहां, बंगाल। एससी कैटेगरी में सबसे मैक्सिमम cutoff कहां पर है, सिकंदराबाद में। मिनिमम cutoff कहां है, जम्मू या मालदा। अब देखिए ठीक। फिर यहां पर एसटी कैटेगरी में सबसे ज्यादा cutoff किस जोन में आई थी? चेन्नई में आई थी। तो भाई जब इस जोन में मैक्सिमम cutoff आ रही है तो आप रिस्क क्यों लेना चाहेंगे? ठीक है, तो आप थोड़ी सी नजर दौड़ाएंगे सीट को, क्या रीजन क्या रहा होगा, क्यों cutoff गई होगी। फिर यहां से आपको जोन चूज करने में आसानी होगी कि जब यहां मैक्सिमम जा रहा है तो हम क्यों रिस्क लें। ठीक है, बहुत सारी चीजें, सीट भी देखना होता है आपको, कितनी सीटें कितनी नहीं है। तो अब थोड़ा सा जोन सिलेक्शन में क्लैरिटी आ रही होगी धीरे धीरे। सिलेक्शन कौन सा करना है वो आप ही को करना, लेकिन मैं क्लियर कर सकता हूं आपको, उलझा नहीं रहा हूं, क्लियर कर रहा हूं सारी चीजें। फिर आप देखेंगे ओबीसी में भी सिकंदराबाद एक ऐसा जोन है जहां पर मैक्सिमम cutoff गया था। सिलीगुड़ी में जो है कम cutoff गया है, आप देखिए यहां पर। फिर आप देखेंगे ईडब्ल्यूएस में सबसे ज्यादा जो cutoff गया है वो अजमेर जोन में, जोन में गया है, ईडब्ल्यूएस में। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले लोग ध्यान दें। गुवाहाटी में सबसे कम गया हुआ है, ठीक है। एक्स सर्विसमैन में सिकंदराबाद में सबसे ज्यादा cutoff गया है, चेन्नई या गुवाहाटी में सबसे कम गया हुआ है। पीडब्ल्यू, पीडब्ल्यूबीडी में इलाहाबाद या प्रयागराज में सबसे ज्यादा गया है और चंडीगढ़ में सबसे कम गया हुआ है। अब देखिए, अब क्या निष्कर्ष निकल रहा है, सिकंदराबाद, सिकंदराबाद, सिकंदराबाद। इसका मतलब सिकंदराबाद एक ऐसा रीजन रहा है जिसमें चाहे एससी कैटेगरी हो, चाहे ओबीसी कैटेगरी हो, चाहे एक्स सर्विसमैन कैटेगरी हो, जनरली ज्यादातर हाई cutoff गया है। तो सिकंदराबाद एक रिस्की जोन है। क्यों रिस्की जोन हुआ, थोड़ा सा वैकेंसी देखते हैं जरा सिकंदराबाद में क्या स्थिति क्या थी। सिकंदराबाद में यहां सत्रह वैकेंसी है, यहां नौ। सत्रह वैकेंसी पे इतना रिस्क था, अब नौ वैकेंसी है, तो क्या आप रिस्क लेना चाहेंगे? ये देखिए, यही फैक्ट है, ये कोई नहीं बताएगा आपको। जब सत्रह सीट थी दो हज़ार उन्नीस में तो ये हालत थी, सीन थी, तो नौ सीट है तो क्या आप रिस्क लेना चाहेंगे? आप, आप खुद डिसाइड करिए। आप देखिए सामने आपके फैक्ट लिया है मैं, खाली डेटा नहीं ले आना, डेटा से कंक्लूजन निकालना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर एक रीजन आपको दिख रहा होगा, मालदा वाला और गुवाहाटी वाला कॉमन से दिख रहा है, ठीक है, कम यहां पर cutoff गई है। ज्यादातर कैटेगरी में आप देखिए, चाहे अनरिजर्व में देखिए, चाहे एससी में देखिए, चाहे ईडब्ल्यूएस में देखिए, इन सब में देखिए, मालदा में और गुवाहाटी में क्यों कम गई है, जरा इसके पीछे रीजन थोड़ा सा देखते हैं। मालदा कहां गया आपका, ये रहा, और गुवाहाटी ये रहा। सीटें उनतीस थी तब कम गई थी, अभी तेरह हैं सीट यहां पर। मालदा में पहले तीन थी, अभी आठ हैं। तीन पे इतनी कम गई थी, आठ है यहां पर। इसका मतलब कि सिलेक्शन का चांस ज्यादा है। अगर आपकी कैटेगरी की सीट है तो सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी मालदा में ज्यादा है। क्यों? क्योंकि मालदा भी बंगाल का इलाका है और उधर कोलकाता भी है। लोग ज्यादातर मेट्रो सिटी में रहना पसंद करेंगे, मालदा में नहीं कोई जाना पसंद करेगा, ठीक है, जाते हैं लोग। तो ये एक, एक सेफ जोन थोड़ा दिखा है, उस एरिया में दिख रहा है कि नहीं यार मालदा वाला ठीक सा लग रहा है, क्योंकि उधर असम में चले जाएंगे, फिर इधर सिलीगुड़ी में, तो सिलीगुड़ी और मालदा एक जो है एक थोड़ा सा सही सा जोन लग रहा है, खास करके अगर आपको अगर सीटें आपकी है वहां पर आसपास तो बिल्कुल आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। एक और क्या फैक्ट था, चेन्नई, चेन्नई में cutoff कम गया था। क्यों चेन्नई में cutoff कम गया था वो थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं। चेन्नई में, चेन्नई यहाँ देखिए 25 सीटें हैं, 34 सीटें हैं, तो चेन्नई पर भी रिस्क लिया जा सकता है, है कि नहीं। अब देखिए कम सीटों में भी cutoff जा रहा है, यहाँ 34 सीटें हैं, तो थोड़ा सा रिस्क लिया जा सकता है, ठीक है। चलिए, और गुवाहाटी का मैंने बता ही दिया। सिलीगुड़ी का क्यों गया होगा cutoff, आप देखिए ओबीसी और इन सब का। सिलीगुड़ी का जरा देख ले, सिलीगुड़ी और चंडीगढ़ का देख लेते हैं। ये देखिए सिलीगुड़ी 5 सीटें हैं, यहाँ तो 9 सीटें हैं, तो सिलीगुड़ी भी एक ऑप्शन है, रिकमेंडेबल ऑप्शन, मैंने आपको रिकमेंड भी किया था अगर आपकी सीट है वहां पर आसपास। तो सिलीगुड़ी, मालदा, चेन्नई, ये सब थोड़ा सा एक पैटर्न देखने को समझ में आ रहा होगा। और अब एक और कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं जरा, ये देखिए सिकंदराबाद, चेन्नई और ये ज्यादातर जो cutoff वाले शहर हैं वो डाउन साउथ में हैं। इससे क्या समझ में आ रहा है सर? इससे समझ में आ रहा है कि सर साउथ में कंपटीशन भी काफी है, आप हल्के मत लीजिए। ऐसा क्यों हो सकता है? नॉर्थ का बच्चा साउथ में जाके काम कर लेगा, सर्वाइव भी कर लेगा, लेकिन साउथ वाला बच्चा आएगा नहीं आएगा ये नहीं पता एग्जैक्टली। इंडिया तो इंडिया है, नॉर्थ साउथ वाली बात नहीं है, लेकिन भाई अपने वेरिएशन भी तो काफी है, रहना उठना बैठना बोलना बतियाना सब हर चीजें। तो एक आप देखोगे ज्यादातर cutoff आपको हाई रेंज दिखाई देगी, ठीक है। ये आप देखिए ये भी है कि साउथ वाले रीजन में cutoff ज्यादा हाई दिखाई देती है, ऐसा क्यों है? आप देखो यहां पर cutoff ये देखिए 68, यहां पर हाई cutoff जो है 52 गया है, वो भी चेन्नई के आसपास है। आप देखिए इस वाले कैटेगरी में 63 सिकंदराबाद, ठीक है। ये देखिए 36 जो cutoff गया, ये ज्यादातर साउथ के रीजन में cutoff ज्यादा आपको दिखाई दे रहा है। ये पैटर्न समझ में आ रहा है, आप कुछ अंदाजा लगा पा रहे हो आप? अब थोड़ी सी क्लैरिटी आ रही होगी धीरे धीरे, जैसे मैं वीडियो बना रहा हूं आपकी क्लैरिटी आ रही होगी। तो भाई साहब यही बनाना, यही हमको यूनिक बनाती है कि हम आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं और आपको भी सोचने में मजबूर करते हैं कि आप भी सोचिए। लेकिन क्या ही बताएं, कुछ लोग हैं नकलची बंदर, नकल मार लेंगे, डेटा यहां से उठा लेंगे, फिर वीडियो बना देंगे। एक ही टॉपिक पे how to prepare, how to prepare, भैया कितनी बार प्रिपरेशन कराओगे? सही बच्चों को बताओ, ठीक है, अपने हिडन एजेंडे को मत आप चलाइए। तो ये 2019 का cutoff आपको आइडिया लग गया होगा। ये सारी चीजें देख रहे हैं कितना फैक्ट निकल के सामने आ रहा है। चलिए अब देखिए क्या क्या हमने कंक्लूजन ड्रॉ किया उस पर जरा बात कर लेते हैं। सेफ स्कोर समझ में आया कि सर 70 से 75 अगर हम किसी भी कैटेगरी में हैं, अगर इतना ले आते हैं तो रिजर्वेशन हमारे आड़े आएगा ही नहीं, ठीक है, फिर वो रिजर्वेशन वाला रोना हमारा बंद हो जाएगा। दूसरी बात, मैक्सिमम और मिनिमम cutoff वाले rrb कौन से हैं? तो आप देखेंगे मैक्सिमम cutoff वाला rrb चंडीगढ़ है और मिनिमम जो है वो आपको भी चंडीगढ़ दिखाई दिया आपको। क्यों? मेट्रो सिटी है, सीटें कम थी इसलिए cutoff भाग गया, वहां पर ज्यादा चला गया। Number of seats in northern region less है इन कंपैरिजन टू अलग-अलग रीजन ज्यादा है, ये भी कंक्लूजन हमें समझ में आ रहा है, ठीक है।
Category wise and RRB wise maximum आप देखेंगे सिकंदराबाद, मिनिमम जो है मालदा गुवाहाटी में। तो जाहिर सी बात है कि आप वो भी फैक्ट हमें समझ में आया कि साउथ में cutoff जो है पिछली बार ज़्यादा गई थी, ठीक है, वो सब सारी चीज़ें। सेफ स्कोर क्या होने वाला है कैटेगरी वाइज, देखिए मैंने आपको सेफ स्कोर भी बताया क्या क्या सेफ स्कोर आपका हो सकता है। अब आपके दिमाग में क्लैरिटी है कि भैया मुझे इतना नंबर लाना, मुझे इतना अटेम्प्ट करना है। अब आप प्रीवियस ईयर के पेपर दोगे, टेस्ट सीरीज लगाओगे तो आपको आइडिया लगेगा कि अच्छा मैं नब्बे क्वेश्चन कर रहा हूँ तब जाके मेरे सत्तर सही हो रहे हैं, अच्छा मैं अस्सी क्वेश्चन कर रहा हूँ तब, तो वो एक्यूरेसी पता लगेगी। तो जितने एक्यूरेसी होगी उसी हिसाब से हम क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। कोई पंचानवे करके सत्तर ले आएगा, कोई अस्सी करके सत्तर ले आएगा, डिपेंड अपॉन एक्यूरेसी। तो ये बात भी पिक्चर पूरी क्लियर हो गई, ठीक है। जोन वाइज सीट एनालिसिस 2019-2024 में ये भी आप देखिए। एक और फैक्ट आपको चौंकाने वाला मैं दिखा रहा हूं, ज्यादातर सीटें आप देखेंगे घटी हुई हैं। क्यों घटी हुई है? क्योंकि मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस पे सरकार काम करे, कम लोग होंगे सिस्टम में, अच्छे लोग होंगे और ज्यादा ज्यादा काम करेंगे। मिनिमम खर्चा, सरकारी खर्चा सरकार कम कर रही है, तो आप देखेंगे वैकेंसीज भी डिक्लाइन होती जा रही हैं, ठीक है। तो मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस पे जो है सरकार काम कर रही है, ये आपको वैकेंसी में भी दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इसमें पर्सनली लेने वाली बात नहीं, ये तो डेटा बता रहे हैं कि किस पे जो है अभी चीजें आ रही हैं। कैटेगरी वाइज मैक्सिमम और मिनिमम cutoff क्या है, आप देखिए कैटेगरी वाइज मैंने देख बता दिया ना, अनरिजर्व में मैक्सिमम आपकी जो है 68 है, 48 है, और यहां पर आप देखेंगे मैक्सिमम 60, इधर 37, इधर 52, इधर 34, इधर ये। तो आपको एक एवरेज सेफ स्कोर लेके चलना पड़ेगा। तो I hope आपके जोन सिलेक्शन में भी थोड़ी सी मैंने क्लैरिटी दे दी होगी। मैं बार बार एक ही टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाता क्योंकि मेरा व्यूज पाने का मकसद नहीं है। बार बार इसलिए वीडियो अभी बना रहा हूं मैं क्योंकि क्लैरिटी आ जाए। इस वीडियो के बाद एकदम फुल एंड फाइनल क्लैरिटी आ जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। कुछ और फैक्ट देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। अगर आप डेडिकेटेड pharmacist की तैयारी करना चाहते हैं, हमारे पास दो बैच चल रहे हैं। कहां पर? tutexo academy का जो एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे है, उसको आप जो है डाउनलोड कर लीजिए। संकल्प बैच को अवेल कर सकते हैं और या फिर आप यकीन बैच को अवेल कर सकते हैं। सर फर्क क्या है? जब दो दो चीजें सेम जैसी होती तो थोड़ा सा फर्क डिफरेंशिएट करना मुश्किल हो जाता है। केवल और केवल rrb की तैयारी आप कर रहे हैं, गो फॉर द यकीन batch, there is no point of confusion. 12 अगस्त से क्लासेस इसकी स्टार्ट हुई है, लेटेस्ट बैच है। लेकिन अगर आप चाह रहे हैं कि rrb के साथ डी ट्रिपल एस बी भी आप तैयारी कर रहे हैं, आप ई एस आई सी की भी करना चाह रहे हैं, स्टेट की भी करना चाह रहे हैं, गो फॉर द संकल्प बैच। ये बहुत बड़ा बेसिक डिफरेंस है। संकल्प बैच दस पंद्रह दिन पहले, बीस दिन पहले स्टार्ट हुआ है, तो कुछ क्लासेज हो चुकी हैं। ये वाला एकदम बिल्कुल लेटेस्ट बैच है, यहां से भी आप कर सकते हैं। अब देखिए, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना, तो लेटेस्ट और नया पुराना वाला कॉन्सेप्ट नहीं रह गया। आज से आप ज्वाइन करते हैं, आज से फुल वैलिडिटी मिलती है, आज से सारा कंटेंट एक्सेस होता है, तो कोई टेंशन वाली बात आई नहीं, कोई मतलब ही नहीं कब बैच लॉन्च हुआ नहीं, उससे कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। फार्मा और नॉन फार्मा दोनों के साथ है, तो वो जो सत्तर तीस वाला है कि थर्टी परसेंट जो नॉन फार्मा आ रहा है वो कैसे करो, वो सब इसी में कवर होगा, ठीक है। फार्मा नॉन फार्मा दोनों के साथ कवरेज है।
अब देखिए और आपको दिखाता हूं सारी चीजें। tutexo academy की जो वेबसाइट है वहां से भी आप कर सकते हैं, tutexoacademy dot com, वहां से भी आप सारी चीजें कर सकते हैं, ठीक है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको जो है प्लेटफॉर्म के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं, वो जरा देख लीजिए आप, ठीक है। चलिए एक मिनट दीजिए जरा, एक सेकंड, एक मिनट रुकिए, क्या खुल रहा है, मैं खोलना कुछ और चाह रहा हूं, ओपन कुछ और हो रहा है, ठीक है। कोर्सेज आप tutexoacademy dot com जो वेबसाइट है वहां से भी ले सकते हैं। यहां पर जब आप जाएंगे तो कोर्सेज वाले सेक्शन में आप यहां से कोर्सेज वगैरह सारी चीजें ले सकते हैं। अब देखिए आप कोचिंग वाले कोई भी हो, पैनिकनेस आपके अंदर मचाई जाएगी, नहीं ये किताब है, ये बुक है, ये कलर्ड, ये ऐसी वैसी सब दुनिया भर की चीजें होंगी। लेकिन आप देखिए कितने बेहतरीन फीचर्स के साथ आप देखिए, चाहे संकल्प उठा लीजिए, चाहे आप कोई सा भी कोर्स उठा लीजिए, आपको कूपन कोड भी मिल रहा है। पहली बात तो ये मिथ इस प्लेटफॉर्म से बिल्कुल दूर कर दीजिए कि कम प्राइस है तो आम ही कोई होंगे, ऐसा ही कोई होगा ना। लाखों की वैल्यू क्रिएट करने वाला ये प्लेटफॉर्म है। आप पढ़ के देखिए, कम प्राइस में बेस्ट कंटेंट के साथ देना, यही हमारी खास बात है। आप पढ़िए, you will be the fan of this platform. Material आपको सारा कुछ मिल जा रहा है, ऑफलाइन डाउनलोड का ऑप्शन है, पीसी वगैरह में सब कुछ है, सर्टिफिकेट भी आपको मिल रहा है। आप देखिए कितना सिस्टमेटिकली कंटेंट दिया गया है, आप देखिए सारी चीजें। डेमो क्लासेस वगैरह आप देखना चाहते हैं, जो बच्चों के गाइडेंस, क्यों गाइडेंस वीडियो, क्योंकि सबकी यूनिक स्ट्रेटजी होती है। हो सकता है किसकी स्ट्रेटजी आपको पसंद आए, आप उसकी स्ट्रेटजी फॉलो करके सेलेक्ट हो जाए। किसी pharmacist एग्जाम को कैसे क्रैक करना है, मैंने स्ट्रेटजी वीडियो भी बनाई हुई है, सब कुछ है। और जो pharmacist एग्जाम है, क्योंकि संकल्प बैच है तो अदर के लिए भी है, तो अदर pharmacist एग्जाम गाइडेंस। फिर सब्जेक्ट वाइज कोलोजी कैसे पढ़ना है, कोग्नोसी कैसे पढ़ना है, मान लो आपका कोग्नोसी पढ़ने का मन हुआ तो कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो इधर पे है सब, ठीक है। सिलेबस आपको, फिर फार्मेसी का वीडियो लेक्चर, जनरल एप्टीट्यूड के वीडियो लेक्चर, नोट्स दोनों के, ये सब। फिर टेस्ट सीरीज आपके, देखिए टेस्ट सीरीज बस बहुत सारी किताबें कि प्रीवियस ईयर के पेपर है, मॉडल पेपर दे रहे हैं। ऑफलाइन ऑनलाइन में फर्क होता है। ऑनलाइन में आप डेटा को एनालाइज कर सकते हो, कितना आसान क्वेश्चन गलत किया, कितना सही क्वेश्चन हमने किया, कितना टिपिकल किया, किस पे सुधार करना चाहिए, वो जो स्टैटिस्टिक्स आता है ना, वो ऑनलाइन में ही मिलेगा आपको। 500 टेस्ट करा के हम आपको सैचुरेट नहीं करते, क्योंकि क्वेश्चन तो आने वाला नहीं है टेस्ट सीरीज से। टेस्ट सीरीज केवल आपको वो माहौल देती है, वो रिदम देती है कि आप मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाएं। ये कहना कि नहीं हम कोई सीरीज चला के सेलेक्ट करवा देंगे या फिर ऐसा, सब टोटली फैक्ट गलत है। ऐसा कोई कहता है तो उसे कहते हैं लिख के दीजिए आप मुझे, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज हमने दी हुई है आपको, अलग से कोई मॉडल पेपर नहीं, कोई अलग से प्रीवियस पेपर, कुछ भी नहीं, प्रीवियस पेपर सब कुछ यहीं दिया हुआ, कोई अलग से बुक खरीदने की जरूरत नहीं है। थियरी के लिए कोई अलग से बुक खरीदने की जरूरत नहीं है, इधर पे सब कुछ कंटेंट दिया गया है। इतनी पतली सी बुक में आप सोच कर रख देखिए, मान लीजिए ये कोई बुक है, ये इसमें कितने में डिटेल में सारी चीजें आ जाएंगी। 4 साल का बी फार्मा का सिलेबस, 2 साल का डिप्लोमा का सिलेबस, क्या इस सारी किताब में आ जाएगा? नहीं, 3600 किताबें हम लोग पढ़ते हैं। तो ये कहना बुक से सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं, बुक कैन असिस्ट यू, लेकिन सिलेक्शन नहीं दिला सकती आपको।
अब दो पन्ने में, एक पन्ने में टैबलेट होगा तो क्या ही कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा। तो इसलिए यहाँ पर डिटेल में जो हमने नोट्स दिया है, स्टैंडर्ड किताबों की समरी है, नोट्स है वो पीडीएफ फॉर्मेट में काफी बेहतरीन है, और नोट्स और वीडियोस को सेम रखा है तो आपको अलग से एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा। Videos are the backbone. Topic wise सारी चीजें पढ़ाई है, मास्टर वीडियोस है। लास्ट टाइम पे जो टॉपिक्स होते हैं ना वन शॉट, मतलब पूरे आप चाहो कि कोलोजी में सारे ड्रग का एक ही वीडियो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो, सारे सिंड्रोम का एक ही में हो, सारे साइड इफेक्ट एक ही में, वो सब यही मिलने वाला आपको। डिजिटल लाइब्रेरी आपको मिलने वाला है। एमसीक्यूज बेस्ड टेस्ट सीरीज हम क्यों करा रहे हैं, ऑफलाइन दे रहा हूं, ऑनलाइन दे रहा हूं, उसके अलावा ये क्यों करा रहे हैं, ताकि आप ये समझ पाओ कि क्वेश्चन को टैकल कैसे करना, माइंड सेटअप क्या रखना है, आ, आपका एलिमिनेशन मेथड को कैसे अप्लाई करना, वो सब यहां सिखाया गया है। मास्टर क्लास, एक क्लास में तीन चार घंटे में कोग्नोसी, एक क्लास में पूरा जूरिस्प्रूडेंस खत्म। लेकिन मैं बार बार बोल रहा हूं ये पहले नहीं पढ़ेंगे, नहीं तो फिर आप वो अदर वीडियो लेक्चर नहीं देखेंगे। तो बहुत कुछ बेहतरीन फीचर के साथ सब कुछ मिल रहा है। कहां पर, tutexo academy का जो ऐप है उसको आप डाउनलोड कर लीजिए, अपने दोस्तों मित्रों को बताइए। कोई जरूरत नहीं है पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार लगाने की, या दो हज़ार, एक हज़ार भी आपको लगाने की जरूरत नहीं है। नौ सौ निन्यानवे, ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये में कोर्सेज हैं, उस पर भी हमने ऑफ दिया हुआ है। आप पढ़िए, वो मिनिमम चार्जेज है। ये प्लेटफॉर्म केवल आपसे मिनिमम चार्ज ले रहा है अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। जो सर्विस, जो डेडिकेशन हम दे रहे हैं वो कहीं भी नहीं आपको मिलेगी, अनमैच सर्विस हम दे रहे हैं। tutexo academy का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए आप। वीडियोस देखिए, मैंने बहुत सारे rrb की बनाई हुई, आप उसको यूज करिए, आप भटकिए मत। अगर एक प्लेटफॉर्म को फॉलो कर रहे हैं तो उस प्लेटफॉर्म को रेगुलरली अच्छे से फॉलो करिए, बाई हार्ट फॉलो करिए। देखिए बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। ये देखिए rrbpharmacist में कितने नंबर पे लाने पे सिलेक्शन हो जाएगा, जोन वाइज सिलेक्शन, ये मैंने आपको डिसीजन लेने में, कैसे rrbzone को चूज करना ये मैंने आपको अच्छे से बनाया हुआ है। एज लिमिट वगैरह सब पूरा क्राइटेरिया वगैरह सब कुछ मैंने आपको बना के दिया हुआ पूरा, ठीक है। यकीन बैच के बारे में मैंने जो है आपको जानकारी यहां पर दी हुई है। अब देखिए rrbpharmacist में सुविधाएं क्या-क्या होती हैं, क्या मेडिकल फैसिलिटी है, ट्रांसफर पॉलिसी क्या है, ये सब कुछ इस वीडियो में मिल जाएगा। शुभेंदु जी के जो हमारे दोस्त हैं इनके। फिर भी मैंने कुछ लाइव सेशन भी किए हुए हैं, आप देखेंगे लाइव सेशन देखिए यहाँ पर आपके सारे डाउट मैंने क्लियर किए हुए हैं, कैसे क्रैक करना है, स्ट्रेटजी भी मैंने डिस्कस की है। आप शॉर्ट्स में अगर आप जाएंगे यहाँ पर देखेंगे rrbzone में कौन से जोन को सेलेक्ट करें, इस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है। आपके बहुत सारे डाउट होते हैं, सर सेंटर लोकेशन कहां पर होगा, बड़ा कॉमन सा डाउट था कि सर सेंटर कहां, मतलब अगर हम चेन्नई में भर रहे हैं तो क्या हमें चेन्नई जाना पड़ेगा एग्जाम देने? नहीं, सेंटर के लिए पिछली बार आपसे ऑप्शन पूछा गया था, अगर आप दिल्ली के आसपास रहे हैं तो आप दिल्ली के आसपास एग्जाम दीजिए, भले ही rrb, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। फिर आपने पूछा था sir OBC certificate sir centre का होगा कि, अ, स्टेट का, सेंट्रल वाला होगा, मैंने इसका जवाब दिया हुआ है। सर जनरल से भरें या ईडब्ल्यूएस ज्यादा फायदेमंद, ईडब्ल्यूएस अभी cutoff आपने देखा, ईडब्ल्यूएस का cutoff, मैं आपको डेटा के साथ बात कर रहा हूं ना। सिंगल जोन या मल्टीपल जोन, सिंगल जोन में भरना है आपको, मल्टीपल जोन क्यों भरना है, क्योंकि सब जगह तो एग्जामिनेशन होने वाला है, ठीक है। फाइनल ईयर क्या एलिजिबल है, फाइनल ईयर अगर आपकी मार्कशीट और रजिस्ट्रेशन वगैरह होगा तो आप एलिजिबल हैं। मार्कशीट भी आ गई है, डीवी से पहले पहले अगर रजिस्ट्रेशन दे दे तो भी आप एलिजिबल हैं। तो आपके डाउट्स भी मैंने क्लियर किए हैं, सब कुछ यहां पर है आपके, ठीक है। बाकी आप में से बहुत सारे लोग हैं जो उत्तराखंड वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आ, अब तो वहाँ के हरियाणा में देखिए pharmacist की वैकेंसी आई हुई है, ये सब सारी चीज़ें, ठीक है। तो अगर आप उत्तराखंड वाले आ, उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं एग्जाम वगैरह की, तो आप उसके भी कोर्सेज हमारे यहाँ अवेलेबल है, उसको भी अवेल कर सकते हैं। जीपैट के कोर्सेज हमने बहुत मज़ेदार आपको दिए हैं। आप पंद्रह हज़ार बीस हज़ार के पीछे क्यों भाग रहे हो? जस्ट because का एडवर्टाइजमेंट हवा क्रिएट कर दिया गया। नहीं, आप दो हज़ार में भी जीपैट की तैयारी कर सकते हो, पच्चीस सौ में भी कर सकते हो, तीन हज़ार में भी कर सकते हो। क्यों पांच हज़ार दस हज़ार के पीछे आप भाग रहे हो, मार्केटिंग के पीछे भाग रहे हो? Just trust on these peoples, ठीक है। तो आप जीपैट वगैरह आपको तैयारी करनी है, आप देखिए सारे कुछ कोर्सेज, उत्तराखंड का जो है कोर्सेज काफ़ी है, जूनियर एनालिस्ट का कोर्सेज है। आपको जीपैट में जाना है तो आप जीपैट वाले ऑप्शन को चूज कर लीजिए, यहाँ पर आप जीपैट ऑप्शन चूज करिए, देखिए ऑलरेडी सिलेक्टेड। अगर मेरे बारे में आप पता लगाएंगे तो आपको बहुत सारी बातें इस प्लेटफॉर्म पे पता लगेंगे आपको, ठीक है। चलिए एक मिनट रुकिए जरा, जीपैट वाले पे जरा क्लिक कर देते हैं, ठीक है। शायद कुछ इशू आ रहा है, नहीं ओपन हो रहा है, कोई बात नहीं है, आप जीपैट नाइपर वाले पे क्लिक कर दीजिए, आपको शो हो जाएगा यहाँ पर। ये देखिए 2025 का बैच 2900 ने उस पर 500 कूपन कोड भी दिया है। आप जबरदस्ती का पंद्रह हज़ार बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये, वही आप जो है आनंद जी जो टीचर हैं बिहार के, बहुत बढ़िया टीचर हैं, आप उनकी बात उनको इंटरव्यू सुनना, केवल एडवर्टाइजमेंट पे आप भरोसा मत करिए। टीचर आपके गली नुक्कड़ में भी अच्छा मिल सकता है, एटलीस्ट आप पढ़ो तो सही। जब तक पढ़ोगे नहीं आप तब तक जो है कैसे डिसीजन अपना ले पाओगे। तो एडवर्टाइजमेंट पे आप मत जाइए, आप जाइए कि जो टीचर आपको पढ़ा रहा है समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्या उसने एग्जाम एग्जाम निकाला है कि नहीं निकाला है, क्वालिफाइड है कि नहीं है, कि I am ही ऐसे ही है कोई, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको सारी चीज़ आपको पता लगेंगी। आप बढ़िया से तैयारी करिए, कुछ भी डाउट है tutexo academy वगैरह पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल जो tutexo academy का उसको जरूर आप फॉलो करिए। इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो करिए, बहुत सारे मैं शॉर्ट्स वहाँ बनाता हूँ, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट आपके होते हैं, इंटरेस्टिंग तरीके से होते हैं। आपने देखा होगा कुछ मैंने डेमो भी दिया, तो बहुत मजा आने वाला है उस पर। आप छोटे छोटे वीडियो में आप काफ़ी सीखने वाले हो, पोस्ट शेयर होती है वो भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होती है। तो आज के इस वीडियो में जो है इतना ही रहने देते हैं। काफ़ी सारी बातें जो है आपसे बात हो गई है। मैं थोड़ा बात करता हूँ तो आपसे इत्मीनान से बात करता हूँ। I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब आपके अंदर 110% कह सकता हूँ क्लैरिटी होगी कि कैसे जोन चूज करना है, कैसे सारी चीज़ों को, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। Thank you so much.